एक तरफ फ्रेंट लाइन वर्कर्स को कोरोना की वैक्सिन लग रही है तो दूसरी तरफ सागर जले के रहादगर में गाइड लाइन के मताबिक टीके नहीं लगाय जा रही है दरसल कुछ ऐसा ही मामला सामने आया जहाद 6 महीने के नवजात शिसू की माँ जो आशा कार करता है उसे वैक्सिन का डोज लगा दिया गया कोविड-19 गाइड लाइन नियम के मताबिक नवजात शिसू जो मा का दूद पीते हैं और जिनकी उम्र 6 महीने से कम हो ऐसी महिलाओं को वैक्सिन नहीं लगना चाहिए लेकिन आशा कार करता विनीता अहरवार को दूसरा वैक्सिन का डोज लगा दिया गया जब उसे वैक्सिन का पहला डोज लगा था तब उसके बच्चे की उम्र 6 महीने से कम थी उसके बाद भी वैक्सिन का पहला और अब दूसरा डोज भी लगा दिया गया हालाकि आशाकार करता को कोई समस्या नहीं हुई प्राएंग के लिण के लगला है गींगेगा किसी अंगर शान में जयाम ड़ाएंग आपको ऋएिसा अंगर मीम है देखा देखं़ी दूसरा भी लगा करी तूप में और तरोकें यहां नहीं की नहीं है तो दूसरा भी लगा दें perlu बिलागा डॉक्टर लक्षमर यादाव का कहना है कि 6 महीने से उपर के बच्चे की मा को वैक्सिन का ठीका लग सकता है अगर विवा की गलती है तो जाच की जाएगी वहीं सामुदा एक अस्पताल पहुचने पर बीपीएम मनीज दुबे भड़क गए और मीडिया करिमियों पर ही बरस पड़े ऐसा गैडलाइन के हिशाब से है कि एक्स्कुलिसिव ड्रस्ट फीजिंग मदर जो है उसको नहीं लगाना है इसके छे महिने के ऊपर हो गया है जो बच्चे को दूद पिला रही है उसको लगा सकते हैं इसके बच्चे का सेवन्द मन चल रहा है यदि दो-चार दिन पहले कम हुआ होगा तो उसने बता दिया हुआ कि मेरे बच्चे का 6 महीना हो गया है, इसके वाद ही लगाया गया इन्जेक्षन जी यदि ऐसे गलती कहीं भी भाग में है या किसी ने उसको बता दिया है कि लगे गाया तो मैं उसको दिखवाता हूँ, देख लेता हूँ राहत गर से धरमेंदर सिंगराजपूत, सागल्टीब नियूज एक बार सेवा का अपसर जरूर दें, अपना बेक एंड शेक, औल बेकरी एंड वर्थडे आइटम हमारा पता है इसने नगर, विंद्या निकेतन, स्कूल, जेल के पीछे, सागर, मध्यप्रदेश